नमस्कार दोस्तों, यूक्रेन और रूस के बीच जो युद्ध चल रहा है, पूरा विश्व इससे चिंतित है। मानवाधिकारों का भी उल्लंघन हो रहा है, जनसंहार हो रहा है, लोग मारे जा रहे हैं और विश्व के ऊपर एक खतरा जो है मंडरा रहा है। हम इस पूरे घटनाक्रम को सरल भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। हालांकि आज 10 दिन से ज़्यादा हो गए हैं इस युद्ध को और आपने जो है इस मैटर को समझ लिया होगा। फिर भी अगर आप चाहे स्कूली विद्यार्थी हो या चाहे आप बहुत कम पढ़े लिखे हो, मेरा प्रयास रहेगा कि आप इस पूरे घटनाक्रम को बहुत ही सरल तरीके से समझें और इसके बाद में आप अपनी राय की अभिव्यक्ति भी करें कमेंट के रूप में कि कौन आपको सही लग रहा है, क्या यूक्रेन की गलती है, नाटो और अमेरिका की गलती है या सीधे तौर पे रूस की गलती है। आप इस पूरा वीडियो को देखने के बाद आप अपनी राय भी जो है इस मुद्दे पर अपने प्रकट कर पाएंगे, ऐसा मुझे यकीन है। ये आप देख पा रहे हैं वर्ल्ड का जो मैप है, इसमें आप जैसे अगर रूस को देखेंगे तो रूस जो है वो विश्व का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा देश है, रसिया। रसिया में जैसे ये पहले सोवियत संघ था, यानी कि ये इसमें देशों का समूह था, पंद्रह देश थे। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में वो उससे अलग हो गए। फिर भी अभी इसका जो क्षेत्रफल है वो भारत से लगभग छः गुना बड़ा है। भारत का क्षेत्रफल जहां बत्तीस लाख वर्ग किलोमीटर है, वहीं रूस का एक करोड़ सत्तर लाख किलोमीटर है। हालांकि उसका आधा हिस्सा तो पानी का ही है और बहुत सारा हिस्सा जो है वो उत्तरी ध्रुव का है, तो वो मानव के रहने योग्य नहीं है। आपको इस ग्लोब के माध्यम से और समझाते हैं। यहाँ आपको ये पूरा सीधा दिखाई दे रहा है, रियल में ये स्थिति है। जैसे आप देखिए कि ये आपको यहाँ भारत दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, और ये यहाँ पे भूमध्य रेखा है, इसके ऊपर यहाँ भारत कर्क रेखा, और ऊपर जाएं अपन तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये रूस है। तो रूस आप देखिए यहाँ से लेके और यहाँ, तो ये पूरा उत्तरी ध्रुव हो गया, ये पूरा का पूरा ठंडा इलाका भी है इधर से। तो रूस का मुख्यतः जो इलाका है यूरोप वाला, जो कि यूराल पर्वत से आगे, तो वो जो इलाका है वो ही उसका ज़्यादातर जो उसकी आबादी है वो इसी इलाके में है, यूरोप के आसपास। और जो रूस की जो आबादी की बात करें तो रूस की आबादी है चौदह करोड़ के आसपास। और यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा है उससे, यूक्रेन यहाँ पे आप इस नक्शे में यहाँ देख पा रहे हैं, तो यूक्रेन जो है उसकी आबादी है चार करोड़, यानी राजस्थान से लगभग आधी। और यूक्रेन के क्षेत्रफल की बात करें तो यूक्रेन का क्षेत्रफल जो है राजस्थान से लगभग दुगुना है, यानी करीब छः लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास। तो क्षेत्रफल में राजस्थान से दुगुना, आबादी में राजस्थान से आधा।
ये यूक्रेन है। आप जनसंख्या के हिसाब से उसकी ताकत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। रसिया जो है उसकी आबादी चौदह करोड़ है, मगर विश्व का एक शक्तिशाली देश है। हम इसका इतिहास समझेंगे, साम्यवाद को भी देखेंगे, इसकी क्रांति को थोड़ा देखेंगे और नाटो क्या है वो देखेंगे, और उसके अलावा युद्ध जो है उसकी परिस्थितियाँ क्या रही है वो भी हम देखेंगे और रूस के राष्ट्रपतियों पर भी नज़र डालेंगे। तो यहाँ पर आपके ये बात थोड़ी क्लियर हो गई होगी विश्व की स्थिति के हिसाब से कि रसिया के एकदम पड़ोस में ही यूरोप की साइड में, पूर्वी यूरोप में, यूरोप की बात करें तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यूक्रेन यूक्रेन जो है वो पूर्वी यूरोप में पड़ता है। अब बात क्या है, झगड़ा किस बात का है, इसको समझते हैं। ये देखिए, हम इतिहास की बात करें तो ये रूस जो है उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले, 91 से पहले रूस जो है इसमें ये पंद्रह देश शामिल थे और जिसे सोवियत संघ के नाम से जाना जाता था। और ये जो सोवियत है ये किस हिसाब से पड़ा, क्या घटना रही इसके पीछे की बात करें हम तो इसमें हुआ क्या था, रूस में क्रांति हुई थी, ठीक है, 1917 में। क्रांति से पहले रूस में राजा हुआ करते थे, राजा को जार कहा जाता था और रानी को जरीना कहा जाता था। तो 1917 में प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था और रूस जर्मनी से युद्ध कर रहा था। युद्ध की वजह से वहाँ महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। लोग राजा से पहले भी नाराज़ थे, युद्ध की वजह से और नाराज़ हो गए। और लोगों का कहना था कि युद्ध में जो हार हो रही है उसके पीछे राजा, उसके द्वारा किया जा रहा भ्रष्टाचार, वो जिम्मेदार है। तो लोग परेशान थे और लोग क्रांति करना चाहते थे। उसी समय पूरे विश्व में कार्ल मार्क्स की जो विचारधारा है, विश्व के मजदूरों एक हो जाओ, वो चल रही थी। और लेनिन वहाँ पर क्रांति के नेता बने और व्लादिमीर जो लेनिन है, इलियस लेनिन, उनके नेतृत्व में 1917 में रूस में क्रांति हुई। एक मार्च में हुई, एक अक्टूबर में हुई। पहले वाले मेनशेविक, बाद वाले बोल्शेविक। तो बोल्शेविक क्रांति जो है 1917 में हुई। जो जार था निकोलस द्वितीय, उसको हटा दिया गया और जो सत्ता है वो लेनिन के हाथ में आ गई और एक तरह से मजदूरों की और किसानों की सरकार स्थापित हुई। अब आपको थोड़ा शॉर्ट में साम्यवाद भी बता देते हैं कि साम्यवाद और समाजवाद में क्या फ़र्क है। साम्यवाद की बात करें तो कम्युनिज्म, कम्यून, यानी कि इसमें यह कहा जाता है कि समाज के अंदर जो भेदभाव है, सामाजिक भेदभाव है, वो खत्म हो जाना चाहिए, आर्थिक भेदभाव खत्म हो जाना चाहिए। समाज में दो प्रकार के लोग होते हैं, एक तो अमीर लोग होते हैं, पूंजीपति होते हैं, और दूसरे होते हैं श्रमिक और गरीब लोग। तो ये साम्यवाद कहता है कि इन अमीरों के पास में जो भी संपत्ति है उसको हिंसक तरीके से क्रांति के द्वारा लूट लो और गरीबों में बांट दो।
सरकार को उनकी संपत्ति छीन लेनी चाहिए और सबको बराबर कर देना चाहिए, न कोई अमीर न कोई गरीब, सबके सब बराबर, साम्य, एकदम समानता, ये है साम्यवाद। अब समाजवाद में क्या फ़र्क है? समाजवाद जो है वो भी मानता है समाजवाद कि समाज के अंदर समानता होनी चाहिए, सामाजिक न्याय होना चाहिए, अमीर गरीब के बीच खाई मिटनी चाहिए, मगर उसके लिए वो ये रास्ता नहीं अपनाता कि उनको लूट लो, क्रांति कर लो, खून बहाओ, ऐसा नहीं। उसमें यह है कि सरकार ऐसे प्रयास करें कि जो अमीर है वो जो उत्पादक है, क्योंकि अगर फैक्ट्रियाँ नहीं रहेगी, उत्पादकता नहीं रहेगी, पूंजीपति नहीं रहेंगे तो फिर विकास कहाँ से होगा। तो वो कह रहे हैं कि पूंजीपति भी हो मगर उसकी भी कुछ जिम्मेदारियाँ हो और सरकार अपने पास कुछ ऐसे रखें, सरकार अपने पास में जो जितने भी सार्वजनिक उपक्रम है, सरकारी फैक्ट्रियाँ हैं, एजेंसियाँ हैं, वो सब सरकार अपने पास में रखे, हिसाब से जो है उसका वितरण करें, सरकार खुद सामाजिक न्याय की स्थापना करें। तो समाजवाद के अंदर जो है वो भारत में समाजवाद को अपनाया गया है और एक बीच का रास्ता है पूंजीवाद और साम्यवाद के बीच का। पूंजीवाद में क्या होता है, जैसे अमेरिका, नाटो के देश, वो पूंजीवादी देश है। पूंजीवाद में ये होता है कि चाहे व्यक्ति कितना ही प्रगति करे, अपनी फैक्ट्री अपनी कंपनी स्थापित करें, अरबों खरबों कमाए, सरकार को कोई मतलब नहीं, सरकार केवल टैक्स लेगी, सरकार कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी, वो पूंजीवाद है। आज अमेरिका में और अन्य देशों में आप यूरोप में पूंजीवाद देख रहे हैं। रूस साम्यवाद के आधार पर क्रांति हुई थी और पूरे विश्व में फिर जो है एक हवा चला था कि ये जो साम्यवाद है वो सब जगह फैलाना है, साम्यवादी क्रांति सब जगह करनी है। तो यूरोप के देश और पूंजीवादी देश भी इससे डरे हुए थे कि कहीं वहाँ पर भी उनके मजदूर वगैरह क्रांति नहीं कर दें, हड़तालें या फिर मान लो कोई सरकार के सत्ता परिवर्तन नहीं कर दें। तो एक प्रकार से आपके साम्यवाद एक कट्टरता की अवधारणा है, जबकि समाजवाद एक लचीली अवधारणा है जिसमें कि सरकार प्रयास करती है तालमेल बिठाने की। ये व्यवहारिक अवधारणा है। हालांकि ये भी कुछ समय व्यवहार में रही, मगर आगे जाकर जो है इन देशों को भी अपने साम्यवाद का जो कट्टर रुख था उसको कम करना पड़ा और धीरे धीरे पूंजीवाद की ओर अग्रसर होना पड़ा। यहाँ पर जैसे सामूहिक खेती, कि सभी खेतों को इकट्ठा करके और एक साथ खेती करना, सामूहिक गांव, तो इसमें आपको पता ही है कई लोग आलसी होते हैं, कामचोर होते हैं, वो काम नहीं करते, तो सामूहिक जो है वो पार पड़ती नहीं है। निजी चीज़ें होती है उसमें व्यक्ति जिम्मेदार होता है कि नुकसान होगा तो उसका खुद का होगा, नहीं तो वो सोचते हैं कि अपने को क्या है, सभी का देखा जाएगा तो कुछ लोग मेहनत ज़्यादा करेंगे, कुछ कम करेंगे, तो इससे व्यवस्था बिगड़ जाती है। अब हम यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो देश है जिसमें कि पंद्रह आप देख पा रहे हैं, इनका ग्रुप जो था वो था सोवियत संघ। अब थोड़ी सी बात करें इतिहास की, तो 1917 में क्रांति हुई और राजा को हटा दिया गया और जर्मनी के साथ में फिर रूस ने तुरंत संधि कर ली, प्रथम विश्व युद्ध से अलग हो गया ब्रेस्ट लिटोवस्क की, और रूस ने अपनी प्रगति की ओर ध्यान दिया। रूस ने योजनाबद्ध नियोजन तरीके से विकास की ओर ध्यान दिया कि धीरे धीरे उद्योगों का भी विकास करना है, और उद्योग सारे के सारे सरकार के अंडर में थे, गवर्नमेंट के अंडर में थे।
अब गवर्नमेंट के अंडर में सारी चीज़ें होने से क्या होता है कि थोड़ा निरीक्षण की भी दिक्कत आती है, थोड़ी जवाबदेहिता भी जो है वो बढ़ जाती है। तो अब यहाँ पे हम बात करें कि सबसे पहले लेनिन थे जो कि 1724 तक रहे वहाँ के जो राष्ट्रपति। उसके बाद में लेनिन के बाद में स्टालिन आ गए, स्टालिन के बाद में ख्रुश्चेव, ख्रुश्चेव के बाद में ब्रेजनेव, ब्रेजनेव के बाद में गोर्बाचेव, गोर्बाचेव के बाद में जो है वो रूस का जो विखंडन है वो हो गया था, सोवियत संघ टूट गया था और जो नया रूस बना, यानी सोवियत संघ हटके जो केवल रूस बना, जो कि आप यहाँ लाल कलर में देख पा रहे हैं, उसके पहले राष्ट्रपति बने बोरिस येल्त्सिन। और बोरिस येल्त्सिन के बाद में 1999 में जो है वो वहाँ के प्रधानमंत्री बने व्लादिमीर पुतिन। उसके बाद वहाँ क्या है सिस्टम है कि चार साल कार्यकाल और दो ही बार रह रह सकता है, तो वो प्रधानमंत्री रहे पहले चार चार आठ साल, फिर वो राष्ट्रपति रह गए, फिर वापस प्रधानमंत्री रह गए और फिर संविधान में संशोधन कर लिया कि वो कार्यकाल उन्होंने अपना बढ़ा लिया। अभी रिपोर्ट आई थी साल भर पहले कि वहाँ पे जनमत संग्रह करवा के और पुतिन ने, वहाँ लोकप्रियता बहुत ज़्यादा है पुतिन की, क्योंकि पुतिन ने जो रूस है उसको वापस नए सिरे से शक्तिशाली बनाया है। क्योंकि जैसे ही सोवियत संघ बिखरा हुआ तो एक बार ऐसा लगने लग गया कि अब अमेरिका के सामने उसको चुनौती देने वाला कोई देश नहीं बचा है, रूस कमज़ोर हो चुका है। मगर पुतिन के नेतृत्व में रूस ने अपनी जो विश्व में जो मजबूती है, अपना जो पक्ष है, वो एक बराबर का रखा है और एक तरह से अमेरिका के जो उसका जो वर्चस्व है उसका उसको उसने चुनौती देने का प्रयास किया है। तो व्लादिमीर जो पुतिन है उनकी लोकप्रियता बहुत ज़्यादा है रूस में और लोग उनको हद से ज़्यादा जो है लगाव रखते हैं, चाहते हैं। तो उन्होंने एक संशोधन और करवा लिया, उसके अनुसार अब 2036 तक वहाँ के राष्ट्रपति पुतिन ही रहने वाले हैं। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति सिस्टम कौन सा है वहाँ, क्या संसदीय प्रणाली है या अध्यक्षीय है? वहाँ पर अर्ध अध्यक्षात्मक प्रणाली है। अर्ध अध्यक्षात्मक में क्या होता है कि जैसे अमेरिका है, वहाँ पर अध्यक्षात्मक प्रणाली है, वहाँ राष्ट्रपति जो है वो पावरफुल होता है। भारत में संसदीय प्रणाली है, यहाँ पर प्रधानमंत्री पावरफुल होता है, सारी शक्तियाँ उनके पास होती है निर्णायक, और नाम मात्र का जो है वो राष्ट्रपति होता है, कार्य जो कार्यपालिका का प्रमुख। यहाँ पर अर्ध जो अध्यक्षात्मक प्रणाली है उसमें क्या होता है कि प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति दोनों ही जनता के द्वारा निर्वाचित होते हैं। तो इसमें क्या है कि दोनों के पास ये शक्तियाँ जो है उनका एक तालमेल करके बंटवारा होता है। अब हालांकि व्यक्ति कौन प्रभावशाली है, पुतिन जो है व्यक्तित्व की दृष्टि से प्रभावशाली है, इसलिए पूरा जो वर्चस्व है, पूरी जो शक्ति है, संप्रभुता है, उन्हीं के हाथ में है। तो पुतिन की बात आपके समझ में आ गई, पूरे राष्ट्रपति हमने देख लिए, क्रांति हमने देख ली, पंद्रह देशों का हमने देख लिया। अब इसमें क्या है, एक थोड़ी सी बात हम शीत युद्ध की भी कर लें कि उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। उसमें वो जर्मनी आदि धुरी राष्ट्र थे, जर्मनी, जापान, वो हार गए और ये अमेरिका, रूस सब साथ में लड़ रहे थे, मतलब ये एक गुट था इनका मित्र देश। अब यूरोप तो कमज़ोर हो गया था द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में। अब शक्तिशाली में एक तो अमेरिका रहा और एक रूस रहा, तो दोनों के बीच में खींचतान शुरू हो गई। रूस वैसे देखो टेक्नोलॉजी के मामले में, जासूसी के मामले में, इंटरनेट आदि तकनीक के मामले में बहुत आगे हैं, अमेरिका भी से, से भी कई मामलों में आगे हैं, विशेषकर जासूसी के मामले में। और अंतरिक्ष से संबंधित आपको पता हो कि सबसे पहले अंतरिक्ष में यान जो भेजा था स्पुतनिक, वो रूस ने भेजा था अमेरिका से भी पहले। तो ये लोग आज से पचास साठ सत्तर साल पहले बहुत आगे बढ़े बढ़ चुके थे। और फिर इनके बीच हथियारों की होड़ चली और हथियारों की होड़ और एक दूसरे में आगे कौन बढ़े इसकी दौड़ में बहुत ज़्यादा जो है विश्व में तनाव रहा। गुट बन गए, ऐसे गुट जो रूस का सपोर्ट कर रहे हैं वो गुट हो गया, और एक ऐसे गुट जो कि अमेरिका का सपोर्ट कर रहे हैं। तो दो धड़ों में पूरा विश्व बंट गया और दोनों के बीच में तकरार होती रही। आपस में कोई सीधा युद्ध नहीं हुआ, परंतु एक दूसरे को कमज़ोर करने के लिए खींचतान, रणनीतियाँ, तकनीकें, गुटबाजी वो सब चलती रही। और दोस्तों को वो इसका दोस्त, वो उसका दोस्त, मतलब इस तरह से। भारत ने उस समय गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई और बहुत सारे देश जो है भारत के साथ आ गए। मिस्र जो है, उसके अलावा जैसे इंडोनेशिया है, तो नेहरू नासिर टीटो की जोड़ी बनी और गुट निरपेक्ष कि भाई हम किसी भी देश में शामिल नहीं होंगे, हम सच्चाई का साथ देंगे, जहाँ सच है हम उसके साथ देंगे, जहाँ कोई ज़रूरत पड़ी तो वहाँ सेना भी भेजेंगे, मगर एक देश के साथ में गुट में शामिल नहीं होंगे। तो गुट निरपेक्षता की नीति भी उस समय बहुत काम आई। और कई बार ऐसे स्थितियाँ बनी उस समय कि ऐसा लगा कि तीसरा विश्व युद्ध वापस हो जाएगा, जैसे क्यूबा का संकट उन्नीस सौ बासठ का, उसके बाद भी कई अफगानिस्तान में सेना भेजी रूस ने, तो कई ऐसी परिस्थितियाँ आई, मगर दोनों के बीच में, अमेरिका और रूस के बीच में युद्ध हुआ नहीं। जैसा अभी डर लग रहा है लोगों को कि तृतीय विश्व युद्ध हुआ क्यों नहीं, इसके पीछे कारण मुख्य है अपरोध की नीति। अपरोध में क्या है, कारण यह है कि रूस को भी पता है कि अमेरिका के पास में इतने खतरनाक हथियार हैं कि वो धरती को कई बार तबाह कर सकता है, और अमेरिका को भी पता है कि रूस के पास परमाणु हथियार और इतने खतरनाक हथियार है कि वो भी पूरी धरती को नष्ट कर सकता है। जब धरती नष्ट हो जाएगी तो फिर ये खींचतान किस लिए, युद्ध किस लिए? तो इसलिए इन देशों को पता है कि अगर वो आपस में भिड़ लिए तो तो फिर उनको बचाने वाला कोई नहीं है, आपस में सीधे लड़ लिए तो फिर वो अपने आप को कोई पीछे भी नहीं हटेगा, क्योंकि फिर वो इज्जत का भी सवाल हो जाता है। इसलिए ये क्या करते हैं कि दूसरे देशों को मोहरा बना के उनके माध्यम से अपनी शक्ति का जो है वो प्रदर्शन करते हैं। अब अमेरिका ने चाहे वो ईरान पे किया, इराक पे किया हो, वियतनाम वाली स्थिति रही हो, चाहे इसकी अफगानिस्तान में रही हो रूस की स्थिति, फिर अमेरिका ने अफगानिस्तान पे किया। तो ये मामले आते हैं। ये देश जैसे अभी अमेरिका अप्रत्यक्ष रूप से कार्रवाई कर रहा है, उस समय रूस अप्रत्यक्ष रूप से कार्रवाई जो है वो कर रहा था, परंतु ये सामने नहीं आते। दोनों बड़े देश आमने सामने आके लड़ाई नहीं करते और भगवान करे ऐसा नहीं करें, तभी मानवता की रक्षा होगी। अगर ये आपस में भिड़ लिए तो तो फिर धरती तबाह हो जाएगी। तो इसलिए जो ये मामला था वो इसमें यानी कि घटनाएँ जो है वो आगे नहीं बढ़ती और ये बहुत अच्छी बात है कि वो आगे नहीं बढ़े। अब यहाँ पे आप देखिए यूक्रेन की बात करते हैं तो यूक्रेन को आप थोड़ा सा और समझें कि ये क्रीमिया है। क्रीमिया भी एक छोटा सा जो टुकड़ा है इसी का देश था। इसको 2014 में रूस ने इस पर कब्जा कर लिया था। ये यूक्रेन है, कीव इसकी राजधानी है। और हम बात करें आगे इसको समझना हो तो ये जो रेड वाला इलाका है ये रशिया के प्रभाव में है। अब रूस यहाँ पर क्यों प्रभाव जमाना चाहता आपके भी समझ में आ जाएगा। नाटो को जैसे आप समझेंगे ना, हमने दूसरे विश्व युद्ध की बात की और उसके बाद में शीत युद्ध की बात की। तो शीत युद्ध जो था, शीत युद्ध में क्या हुआ था कि वो गुट बन रहे थे देशों के आपस में, और ये जो गुट थे इन गुटों के कारण जो है स्थिति खतरनाक बिगड़ती जा रही थी। अब ये इलाके इसके प्रभाव में हैं रूस के, और ये यूक्रेन जो है अभी इसके प्रभाव में नहीं है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं और आप इसको समझ सकते हैं थोड़ा, ये जो दो इलाके हैं इन पर अभी रूस ने जो अपना नियंत्रण है वो स्थापित कर लिया है। यहाँ पे ये काला सागर है, समुद्र है। अब समुद्र से भी नौसेना भी इधर से आ सकती है नाटो देशों की। तो रूस चाहता है कि यूक्रेन का ये जो इलाका और ये इलाका पूरा उसके कंट्रोल में हो, ताकि ये एक लैंड लॉक देश बन जाए और समुद्र से इसको कोई भी प्रकार की मदद उसके दुश्मन देशों से यानी नाटो से नहीं हो। अब ये नाटो क्या बला है, नाटो जो है उसकी हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म जो है नाटो की वो है North Atlantic Treaty Organization, NATO, N A T O, North Atlantic. इसको आपको दिखाते हैं पुनः है, ये ग्लोब है और यहाँ पे भारत और ये अफ्रीका और ये आप देख पा रहे हैं महासागर अटलांटिक जो कि एस की आकृति का है। तो उत्तरी अटलांटिक यानी अटलांटिक में उत्तर के देश, जिसमें आप देख पा रहे हैं अमेरिका है, कनाडा है, उसके अलावा पूरा यूरोप उत्तर में ही है। तो ये जो उत्तरी अटलांटिक जो देश है नॉर्थ अटलांटिक, उनका ये संधि संगठन है जो कि उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। उस समय इसमें बारह देश शामिल हुए थे।
और इनको डर था कि रूस और उसका साम्यवाद इनके देशों में कहीं आ नहीं जाए, रूस कहीं हमला नहीं कर दे, रूस से कहीं लड़ाई नहीं हो जाए। तो इन्होंने एक गुट बनाया था कि इन बारह देशों में से किसी पर भी अगर रूस या कोई देश, रूस का सहयोगी या कोई अन्य देश जो कि नाटो का सदस्य नहीं है, वो हमला करता है इन बारह पर, तो ये बारह के बारह मिल के उससे लड़ेंगे, उसको ठोकेंगे। तो ये बारह देश थे, एक दर्जन देश। फिर ये बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए और वर्तमान में इनकी संख्या हो गई है तीस। और उधर रूस ने भी एक वारसा पैक्ट किया था जो कि 1955 में किया था और उसमें भी कई देश शामिल हुए थे, जिसमें ये पंद्रह तो थे ही। तो इन्होंने भी कहा कि अगर हमारे में से किसी ने भी अगर हाथ लगा लिया नाटो वालों ने या किसी और ने, तो हम भी नहीं छोड़ेंगे। तो एक प्रकार से एक तरफ पंद्रह देश, एक तरफ वो बारह देश, ये पुनः गुट बन गया था और शीत युद्ध की स्थितियाँ थी और कई बार विश्व के लगा कि पुनः तीसरा विश्व युद्ध हो सकता है। हालाँकि दूसरे विश्व युद्ध में भी करोड़ों लोगों की जानें गई और जान माल की अरबों खरबों का नुकसान हुआ, बहुत बड़ा जो मानवता को जो है दर्द झेलना पड़ा। युद्ध किसी भी स्थिति में अच्छा नहीं है, मगर स्थितियाँ ऐसी बन जाती है गुटों की वजह से। तो फिर जब उन्नीस सौ इक्यानवे में, अभी हमने देखा कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ विघटित हो गया और रूस अकेला रह गया, बाकी देश स्वतंत्र हो गए। उन्होंने कहा कि हमें कोई गुट वुट से मतलब नहीं है, साम्यवाद फ्लॉप हो गया। इन्होंने धीरे धीरे औद्योगिकरण और जो एलपीजी, जो उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, उनको अपनाना शुरू कर दिया। तो एक तरह से पूंजीवाद वाले रास्ते पे आ गए थे। तो ये दुनिया के सामने सिद्ध हो गया कि साम्यवाद जो है वो अवधारणा सौ ही साल चली, साठ सत्तर साल चली, फेल हो गई, इससे पार नहीं पड़ेगी। देश अंदर से जर्जर हो रहा था और देश के उद्योगों को नया जीवन देना जरूरी था। इसलिए अब ये स्थिति हो गई कि द्वितीय विश्व युद्ध खत्म, जो शीत युद्ध खत्म हो गया, तो फिर ये वारसा वारसा की भी क्या ज़रूरत है, तो वारसा अपने आप ही कमज़ोर हो गया। अब नाटो की भी वैसे कोई ज़रूरत नहीं थी, मगर अमेरिका और ये देश इसको ख़त्म करने वाले नहीं थे कि भले ही रूस टूटा हो मगर क्या पता चुनौती भविष्य में मिल जाए। तो इसलिए नाटो के सदस्य बढ़ते गए और वर्तमान में तीस हो गए। अब यूक्रेन जो है, छोटा सा देश हमने देखा, चार करोड़ की आबादी है, ये भी नाटो का सदस्य बनना चाह रहा है। अमेरिका और आदि इसको बरगलाते रहते हैं कि नाटो का सदस्य बन जा तो मैं ये सुविधा दे देंगे, वो दे देंगे, फ़ायदा कर देंगे। यहाँ का जो राष्ट्रपति है जेलेंस्की, वो पहले टीवी स्टार था, कॉमेडियन था, अभिनेता था, अब वो इनके बहकाव में आ गया। अब हालाँकि देखो यूक्रेन इतने सालों से भी आप देख पा रहे हैं, आपने पहले नहीं सुना ऐसा कोई खतरा, तो अब ये कुछ राष्ट्रपति की नीतियों का भी इसमें फ़र्क है। ये आप रेड कलर में देख पा रहे हैं कि ये नाटो के सदस्य हैं सारे रेड कलर वाले, जिसमें इटली और यूरोप, फ्रांस, ब्रिटेन और अन्य कई देश शामिल है इसमें। ये आप देख पा रहे हैं जो ब्राउन कलर में, जो सलेटी कलर में, ये ये यूक्रेन है, ये रूस है, ये यूक्रेन है और ये नाटो वाले सारे देश है।
अब अगर किसी भी देश से, अब ये देखो सीमा पे है, ये है, किसी भी देश से रूस की अगर झड़प हो जाती है, लड़ाई हो जाती है नाटो वाले से, तो ना, नाटो से पंगा लेना जो है भारी पड़ सकता है। तो किसी से भी अगर हो गया मान लो, तो इस एक के साथ होने का मतलब है कि इन सब के साथ में दुश्मनी और जो रूल लागू है वो सारे के सारे हो जाते हैं। अभी ये देश क्यों नहीं लड़ रहे हैं नाटो? क्यों? क्योंकि अभी नाटो के साथ कोई लफड़ा नहीं है। अब यूक्रेन जो है इसके साथ हो रहा है, इसके साथ में हो रहा है, तो अब ये नाटो का सदस्य नहीं है, इसलिए नाटो इनका कोई सहयोग नहीं कर सकता। पहले चढ़ा तो दिया कि हाँ ठीक है करो करो, अब वो पता है कि अगर रूस से भिड़ जाते हैं तो फिर तीसरा विश्व युद्ध और भयानकता। तो अब रूस क्या चाहता है? रूस ये चाहता है कि ये जो साफ साफ लिख के दे दें कि भाई मैं नाटो का सदस्य नहीं बनूंगा, पूरा एक समझौता कर लें। ये कह रहा है कि भाई मैं एक स्वतंत्र देश हूँ, मेरी मर्जी है, संप्रभु देश हूँ, जिसके साथ जाऊँ, चाहे नाटो के साथ जाऊँ, चाहे किसी और के साथ जाऊँ, चाहे जाऊँ नहीं जाऊँ, आप कौन होते हो कहने वाले। तो इस प्रकार की ये जो लड़ाई है ये चल रही है। जबकि अब रूस को अगर हम देखें इस हिसाब से, तो जिस हिसाब से नाटो विस्तार कर रहा है, अगर इसको भी मान लो ये अपने में ले लेते हैं, तो अब आप देखिए कि रूस को पूरी तरह से घेर लिया गया है नाटो के द्वारा। फिर चाहे वो मिसाइल हो, चाहे यहाँ पे कोई और सामरिक हथियार स्थापित करने हो, कुछ भी करने हो, रूस के एकदम बॉर्डर के ऊपर किए जा सकते हैं। और मास्को यहाँ पास में ही है, तो उसकी राजधानी। तो इस हिसाब से क्या है कि रूस के लिए एक बहुत बड़ा खतरा हो सकता है अगर ये नाटो में मिल जाता है। और थोड़ा यूक्रेन को भी इतिहास में जाना चाहिए कि ये कुछ सालों पहले इसका सदस्य था और अब एकदम इसके खिलाफ जो है ये खड़ा हो तो रूस भी उसको बर्दाश्त करना मुश्किल है रूस का। तो यहाँ पे नाटो देशों को और अमेरिका को भी सोचना चाहिए कि वो इस पर क्यों दबाव बना रहे हैं बार बार इसमें शामिल करने के लिए। इसकी आवश्यकता क्या है इतनी गुटबाजी की, इतना क्या खतरा है कि तीस देश पहले से ही इकतीसवां और मिल जाए उनके साथ में। तो ये तो एक प्रकार से देखने में आपको लग रहा है कि घेराबंदी है ये साफ साफ, किसकी, रूस की। अब हम आगे की बात करें थोड़ी सी और, तो यहाँ पे आप देखिए, अब ये देखने से आपका और थोड़ा सा दिल दहल उठेगा कि नाटो उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले ये ब्लू कलर में ये नाटो के देश थे। अब सत्तानवे के बाद आप देखिए किस प्रकार से इसने विस्तार जो है वो लिया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि एक दो तीन चार ये संख्या चौदह की, इनमें यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये जो नए देश है ना, बल्गारिया वगैरह ये सब, Albania, Romania, Poland, Lithuania, Estonia, ये छोटे छोटे देश है। इनको एक बार आप पुनः देखिए कि रूस के आसपास उसके बॉर्डर पर किस तरह से उसको जो है घेर लिया गया है। ये रूस है, ठीक है, यूक्रेन पे अभी चल ही रहा है लफड़ा, ये कुछ हिस्सा रूस के पास में है, ये क्रीमिया ले लिया था। अब ये सारे के सारे नाटो सत्तानवे के बाद बने हैं, ये पहले से थे। अब अगर ये और आ जाए तो रूस के लिए फिर बचा क्या? रूस को तो पूरी तरह से घेर लिया नाटो ने। इसलिए रूस का कहना है कि जो है आप ये लिख के दे दो, समझौता कर लो कि इसमें नहीं मिलोगे। हालांकि यूक्रेन ने ईयू, यूरोपियन यूनियन में शामिल होने के लिए तो प्रस्ताव अभी भेजा युद्ध के दौरान ही कि मैं ईयू में शामिल होना चाहता हूँ। ईयू में शामिल होने के बाद में नाटो में शामिल होने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। तो इस हिसाब से हम देख पा रहे हैं कि यूक्रेन भी एक अड़ियल रवैया जो है वो अपनाए हुए हैं। हालांकि पुतिन जो कर रहे हैं मानवता की दृष्टि से, जैसे दृश्य देखने को मिलते हैं, महिलाएं, बच्चे, बुजुर्ग सब परेशान हैं, लोग मारे जा रहे हैं, बेगुनाह है लोग जो है मारे जा रहे हैं। अब यूक्रेन का एक आम नागरिक है, उसको क्या मतलब है नाटो से और उसको क्या मतलब है किसी और से? ये तो राजनीतिक स्थितियाँ बनती है। अब आम वहाँ पे भारतीय कोई स्टूडेंट पढ़ रहा है, उसको क्या मतलब है? तो ऐसे ही अब कोई हॉस्पिटल में वहाँ यूक्रेन में कोई महिला भर्ती है, उसको क्या मतलब है नाटो से? परंतु गोली का शिकार वो भी हो रहे हैं, मिसाइल का शिकार वो हो रहे हैं। तो ये जो है हो गलत रहा है। यहाँ पे बातचीत का जो रास्ता है वो अपनाया जाना चाहिए। और कुछ देशों को अब जैसे नाटो और अन्य देश चुप बैठे हैं तो उनको यहाँ पे सामने आना चाहिए कि मानवता, अगर मानवाधिकारों की बात करते हैं तो यहाँ पे मानवता का नुकसान हो रहा है। एक भी बात आपके दिमाग में ये भी आती होगी कि रूस इतना शक्तिशाली है, ठीक है, तो फिर ये युद्ध को आज 10-12 दिन हो गए, तो एक मिनट का काम है रूस के लिए, तो सीधा कोई बम गिराएं या कुछ और करें। रूस अगर चाहें तो यूक्रेन को तो एक दिन में, एक घंटे में पराजित कर दें, मगर ये हो नहीं सकता, क्योंकि सीधा इसको नष्ट करें तो मानवता का भी नुकसान होता है ना। कुछ अंतर्राष्ट्रीय नियम है, कुछ साख है, आम आदमियों को ऐसे मारा नहीं जा सकता। सीधे ऐसे जो बेगुनाह लोग हैं उनको मारना एकदम ही मानवता की दृष्टि से मानव अपराध है। तो इसलिए जो है रूस ये चाह रहा है, दबाव बना रहा है कि थोड़े थोड़े इस पे के ऊपर हमले करें तो क्या पता वो राष्ट्रपति जो है वो फिर उसके ऊपर जनता का दबाव बढ़े और वो फिर जो है उसके सामने समर्पण कर दें। तो अब आपको क्या लगता है दोस्तों कि क्या यूक्रेन को समर्पण कर देना चाहिए? क्या युद्ध आगे और जाएगा? अगर हम बात करें तो मुझे नहीं लग रहा कि युद्ध जो है कोई खतरनाक रूप लेगा, क्योंकि अपरोध की स्थिति यहाँ पे है, नाटो इसमें साथ आएगा नहीं, और संभावना ये लग रही है कि जैसा क्रीमिया में हुआ था, यूक्रेन जल्दी समर्पण कर देगा। आप ये भी कमेंट करके बताएं कि क्या रूस गलत है या नाटो गलत है या यूक्रेन गलत है। आप अपनी राय की ज़रूर अभिव्यक्ति दें। ये मेरा प्रयास था कि आपको इतिहास, भूगोल, राजनीतिक आदि मुद्दों की दृष्टि से नाटो क्या है, साम्यवाद, समाजवाद में अंतर, रूस, सोवियत संघ, सोवियत संघ का इतिहास, नाटो की वर्तमान स्थिति और ये जो मुद्दा है इसको हमने समझने का प्रयास किया। धन्यवाद।